तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे इस वीडियो में। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप भी अपने Pan Card में कोई सुधार करना चाहते हैं, जैसे photo, name, date of birth, father name, तो ऑनलाइन आप आसानी से अपने घर बैठे ही ऑनलाइन जो Pan Card में है सुधार कर सकते हैं। तो मैं पूरी जानकारी देने वाला हूँ, कैसे होगा, क्या डॉक्यूमेंट्स होंगे, कितना चार्ज लगेंगे, वो सारी डिटेल मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। अगर आपका Pan Card खो गया है तो भी आप इसे वापस अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन Pan Card खो चुका है तो आपके पास में आपका नंबर होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके पास में नंबर नहीं है तो अगर आप Pan Card पहले बना हुआ आपके नंबर के खो गए हैं, बिल्कुल भी आपके पास में नहीं है, तो डायरेक्ट आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपको नंबर प्रोवाइड करवा देंगे। तो लिंक मैं जो मेरा इंस्टाग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से मुझे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि Pan Card में ऑनलाइन घर बैठे करेक्शन कैसे करें। तो चलिए हमारे मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं हम किस प्रकार से जो है करेक्शन ऑनलाइन घर बैठे आसानी से कर पाएंगे। तो दोस्तों Pan Card online correction करने के लिए आपको सबसे पहले इस ब्राउज़र पर आ जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे कि अप्लाई ऑनलाइन और रजिस्ट्रेड यूजर। रजिस्टर्ड यूजर क्या होता है, जैसे आपने पहले अप्लाई किया, बीच में आपकी जर्नी छूट गई है, तो आपको जो टोकन नंबर मिलेंगे उनसे आप डायरेक्ट बात जो वापस रिट्रीव कर सकते हैं। तो इसमें आपको सबसे पहले एप्लीकेशन टाइप ढूंढना होगा, जो कि मैं नए Pan Card का नहीं बता रहा हूँ। अगर आप नया अप्लाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल भी उसका प्रोसेस नहीं है। तो मैंने उसका लिंक दे रखा है ऑलरेडी, जो वीडियो है वो मैंने बना रखा है, नया Pan Card कैसे आवेदन करें, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो चलिए यहाँ से अब ये पूछ रहा है न्यू इंडियन सिटीजन, तो ये हमारे इससे कोई मतलब नहीं। अब देख रहे हैं change correction in existing PAN data, reprint of PAN card, no charge in existing PAN data. तो चलिए ये पूछ रहा है, लेकिन इसमें चार्ज वगैरह देखने को मिलेंगे, जो कि आपको एक सौ सात पॉइंट नाइन जीरो के पास में कुछ रुपये आपको यहाँ पर देने होंगे। उसके बाद में यहाँ पर एक कैटेगरी पूछ रहा है, कैटेगरी में हम करेंगे इंडिविजुअल। उसके बाद में टाइटल श्री श्रीमती कुमारी, जैसे अगर आप मेल है तो आप श्री करें, अगर आप फीमेल है तो श्रीमती करें, और फीमेल के अंदर अगर आपकी शादी नहीं है तो आप कुमारी कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम श्री करने वाले हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको लास्ट और सरनेम देना होगा, जैसे आपका कोई भी लास्ट सरनेम है तो वो डाल दें, फर्स्ट नेम आपका फर्स्ट नेम डाल दें, और मिडिल नेम तो आप मिडिल नेम भी डाल सकते हो। उसके बाद में जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है, अच्छा एक्चुअल में जो आपका नया नाम रखना है वो आप यहाँ पर डालें। तो जो आधार कार्ड से, जो आधार कार्ड में आपका नाम है वो डालें, तभी Pan Card में अपडेट हो पाएगा। ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखें। तो उसके बाद में यहाँ पर जो आपको डेट ऑफ बर्थ है वो आपको डालनी होगी, जो नई वाली आप यहाँ चेंज करना चाहते हैं। अगर आपके पहले से सही है तो आप वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल कर दें। उसके बाद में ईमेल आईडी ज़रूर डालें यहाँ पर और सही डालें, जो कि आपका e PAN card email ID पर आ जाएगा। और मोबाइल नंबर डाल दें। उसके बाद में पूछा है वेदर सिटीजन ऑफ इंडिया, तो आपको करना है यस। उसके बाद में यहाँ पर आपको फिल कर देना है आपका Pan Card का नंबर। और उसके बाद में यहाँ पर जो चेक बॉक्स दिया है इसे क्लिक करके उसके बाद में जो कैप्चा कोड है इसे आपको फिल कर लेना है। उसके बाद में हम आपको करना होगा सबमिट।
तो दोस्तों जैसे आप करेंगे तो यहाँ पर आपको टोकन नंबर देखने को मिल जाएगा, जो कि कुछ इस प्रकार का ये देखने को मिलता है। आप इसे कॉपी कर सकते हैं। उसके बाद में continue with PAN application form पर हम क्लिक करेंगे। तो उसके बाद में आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ से पूछा है submit digital through e K Y C e sign paperless, आपको यही करना है। आपके मोबाइल नंबर पर जो आधार रजिस्टर्ड है वो होना चाहिए। यहाँ से पूछा है whether physical PAN card is required, तो यस हमें रिक्वायर्ड है। और उसके बाद में यहाँ पर आपको जो आपका पैन का नंबर है वो देखने को मिल जाए। उसके बाद में यहाँ पर enter last four digit of आपके कार्ड के नंबर है वो डालना होगा। यहाँ से जो फोटोग्राफ है तो वो आपका आधार का फोटोग्राफ ही यहाँ पर आने वाला है। और साथ साथ में अगर आपको कुछ इसमें एडिट करना है, जैसे आपका फुल नेम चेंज करना है, तो आपको यहाँ पर जो चेक बॉक्स दिया है इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में जैसे यहाँ पर जो आप नाम है वो क्या प्रिंटेड देखना चाहते हैं, डेट ऑफ बर्थ चेंज करनी है तो आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के जो चेक बॉक्स दिया है इस पर आप क्लिक करेंगे। जो आपको चेंज करना है वो यहाँ पर आपको चेक बॉक्स पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में यहाँ से जेंडर आप चूज़ कर लेंगे और यहाँ से अगर आपका जेंडर भी मिसमैच हो सकता है शायद कर, तो आप जेंडर भी यहाँ से चेंज करेंगे। तो यहाँ पर दिख जाएगा फ़ोटो मिसमैच और सिग्नेचर सिग्नेचर मिसमैच। तो उसके बाद में यहाँ पर आपको फिल करना होगा फादर नेम। फादर नेम जो भी आपका है, जैसे आप वो एग्जिस्टिंग Pan Card से चेंज करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर जो parents name to be printed on PAN card, mother या फादर नेम आप कर सकते हैं। अगर आप मदर नेम भी रखना चाहते हैं या फादर नेम भी रखना चाहते हैं तो हम फादर नेम रखना चाहते हैं। उसके बाद में हम करेंगे नेक्स्ट पर क्लिक। तो अभी हम करेंगे next, next address in communication, address for communication. तो एड्रेस जो आपका आधार कार्ड में है वो एड्रेस आ जाएगा। लेकिन आप ये ज़रूर ध्यान में रखें, जब आप करेक्शन करेंगे तो जो पहले से आपके आधार कार्ड जो Pan Card में एड्रेस था उसी प्रकार डिलीवर होगा। तो उसके बाद में यहाँ से आपको आपका कंट्री कोड चूज़ कर लेना है, जैसे हमने कर लिया नाइन वन इंडिया का। उसके बाद में आपको मोबाइल नंबर और मेल आईडी दोनों यहाँ पर दिख जाएगी। उसके बाद में ये पूछ रहा है मेंशन अदर पैन नंबर, तो इसमें आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, इसको आपको ऐसे ही छोड़ देना। उसके बाद में यहाँ पर जो proof of identity, proof of address और proof of date of birth, proof as PAN, तो यहाँ पर आपको कर देना है नो डॉक्यूमेंट्स। उसके बाद में यहाँ पर आपका जो नाम है वो टाइप कर देना है। उसके बाद में हिमसेल्फ, हर सेल्फ आप हिमसेल्फ कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको चेंज करेक्शन वन कर देना है। उसके बाद में आप किस पहले से अप्लाई कर रहे हैं, आपकी सिटी का नाम आप, आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद में आपको करना होगा सबमिट। तो चलिए अभी हम कर देते हैं सबमिट। तो यहाँ पर अगर आपकी कोई डिटेल छूट जाती है तो आप इसमें यहाँ पर आपको हाईलाइट देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर आपको आधार कार्ड के नंबर डाल देने हैं। तो चलिए हमने हमारे आधार कार्ड के नंबर डाल दिए। उसके बाद में प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा आपको कुछ इस प्रकार का। उसके बाद अभी हम करेंगे प्रोसेस। तो यहाँ से ऑनलाइन पेन एप्लीकेशन आपको पेमेंट करना होगा, तो online payment through bill desk से भी आप कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम करने वाले हैं यहाँ से, तो प्रोसेस टू पेमेंट पर हम क्लिक करेंगे। अब थोड़ा सा वेट करना होगा हमें। चलिए और अब अब जो अब यहाँ पर आप देखेंगे एक सौ छः रुपये और नब्बे पैसे कुछ हमसे ये चार्ज करने वाला है। तो पे कंफर्म करेंगे तो रीडायरेक्ट टू पेमेंट गेटवे, तो यहाँ से आप credit card, debit card, internet banking, wallet, cash card, card और सॉरी क्यू आर कोड और यूपीआई, तो हम यूपीआई से करने वाले हैं। तो यहाँ से मेक पेमेंट पर हम क्लिक करेंगे। अब थोड़ा सा वेट करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर जो कैप्चर जो क्यू आर कोड दिए गए हैं इससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए अभी यहाँ से हम जो पेमेंट करने वाले हैं वो करने वाला है यूपीआई आईडी से। तो चलिए पहले यूपीआई आईडी से पेमेंट कर लेते हैं, उसके बाद में हम आगे का प्रोसेस देखेंगे। तो जो भी हमने पेमेंट की रिक्वेस्ट है वो कर दी। यहाँ पर आप देखेंगे ओपन पीएसपी जो ऐप है जिसका आपने डाला, तो हमने हमारी जो आईडी है यूपीआई आईडी वो डाल दी है, आप भी डाल सकते हैं। तो उसके बाद में अभी हम यहाँ से पेमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे देखेंगे हमें मिल चुका है। उसके बाद में हम यहाँ से करेंगे पे। तो शायद आपको ब्लैक स्क्रीन यहाँ पर दिख सकता है क्योंकि ये जो पेमेंट है उसकी वजह से। तो चलिए यहाँ से इसका जो हम यूज पिन करने वाले हैं, तो जो हमारा पिन है वो हम यहाँ पे लगा देंगे। उसके बाद में सॉरी, तो चलिए मैं पेमेंट कर देता हूँ, फिर आपको आगे का प्रोसेस है वो बताता हूँ। तो यहाँ से हम पेमेंट वापस करेंगे, प्रोसेस टू, यहाँ से हमारा जो अकाउंट है वो देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में यहाँ से हमारा पिन डाल के हम करेंगे पेमेंट इनको एक सौ छः रुपये का। तो आप जब तक पेमेंट ना हो इसको बैक प्रेस कुछ भी ना करें, ना इसको क्लोज़ करें, आप थोड़ा सा वेट कर लें। उसके बाद में जो हमारा पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद में हमें जो हमारा ब्राउज़र था क्रोम ब्राउज़र, उस पर हम चले जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमारा पेमेंट है वो सक्सेस हो चुका है। तो आपको इस जगह पर थोड़ा सा वेट करना होगा, ये ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि आपका पेमेंट फेल्ड हो सकता है। पेमेंट आपको within seven days working days में आपको वापस मिल जाएगा, लेकिन आप ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखें कि आप यहाँ से क्लोज़ बिल्कुल भी ना करें। अभी जैसे ये शो कर रहे हैं वैसे आप इसे रहने दें, बिल्कुल भी आप इसको कुछ भी छेड़छाड़ इसके साथ में नहीं करेंगे। तो इसके बाद में अब आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पे फिल करेंगे। तो जो Pan Card है वो कब तक डिलीवर हो जाएगा, तो देखिए इसमें यूजली कम से कम पंद्रह से तीस दिन का टाइम लगता है। तो चलिए यहाँ पर हमारा जो ट्रांजेक्शन स्टेटस है वो सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद में हम करेंगे यहाँ से कंटिन्यू, और यहाँ पर जो हमारी डिटेल है वो दिख गई है, जैसे हमारा नेम वगैरह। और उसके बाद में हम यहाँ से जो चेक बॉक्स है इसे क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे ऑथेंटिकेट, आपको कंटिन्यू नहीं करना है, आपको ऑथेंटिकेट करना है। कंटिन्यू विथ ई के वाई सी पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद में जो हमारा आधार रजिस्टर्ड मोबाइल जो है उस पर एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी हम फिल करेंगे। उसके बाद हम सबमिट करेंगे। तो चलिए हमारा आ चुका है, तो चलिए हम कर देते हैं five five three three three. तो चलिए हैं ये हमने, सॉरी एक बार मैं वापस कंफर्म कर लेता हूँ। चलिए हमने सबमिट करेंगे। उसके बाद में यहाँ से आप एक सही डालें वरना आपका फेल्ड भी हो सकता है। उसके बाद में कंटिन्यू विथ ई साइन पर हम क्लिक करेंगे।
तो यहाँ से उसके बाद में आपका जो आधार कार्ड का नंबर है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। चलिए हमारा जो आधार कार्ड का नंबर है वो हम यहाँ से फिल कर देते हैं। उसके बाद में सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो ओटीपी हमारा सक्सेसफुली सेंड हो चुका है। उसके बाद में यहाँ पर हमें हमारा जो ओटीपी है वो मिल चुका है। तो ये हमने ओटीपी फिल कर दिया। उसके बाद में अब हम करेंगे वेरीफाई ओटीपी। तो वीडियो थोड़ा सा काफ़ी लंबा बन गया है, आप चूँकि मैंने पूरा प्रोसेस यहाँ पर आपको बता दिया है। तो अब अब आप देखेंगे कि जो हमारा पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद में ये हमें एक P D P D F मिल चुकी है। तो पीडीएफ जो हमें मिली है वो इसमें जो पासवर्ड रहेगा वो आपकी डेट ऑफ बर्थ यानी डे और आपका मंथ और ईयर तीनों आपको फिल करना होगा। उसके बाद में आप देखेंगे कि हमारा जो फॉर्म है कुछ इस प्रकार से खुल चुका है। तो इसका जो आपको एक कॉपी है मेल पर भी देखने को मिल जाएगी। तो जब भी इसमें चेंज हो जाएगा तो आपका जो Pan Card है आपको जो मेल आईडी पर भी देखने को मिल जाएगा और आपके घर पर भी डिलीवर हो जाएगा। एक महीना तक इसमें आपका लग सकता है। तो कुछ इस प्रकार से आप Pan Card जो है करेक्शन घर बैठे आसानी से कर सकते हैं। अगर इसके बाद में आपका कोई डाउट क्वेरी है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये डायरेक्ट आप मुझसे इंस्टाग्राम पर बात कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।